हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। Class twelfth physics NCERT chapter six में आज मैं आपको समझाने वाला हूं स्वप्रेरण क्या है, स्वप्रेरण से स्वप्रेरकत्व किसे कहते हैं, इसका मात्रक विमीय सूत्र है ना, इसका इकाई क्या है स्टूडेंट। तो सब कुछ आज आपको समझाऊंगा कि वास्तव में स्वप्रेरण है क्या। तो वीडियो को अंत तक देखते रहना और अच्छा लगे तो लाइक कर देना। ट्वेल्थ क्लास का महत्वपूर्ण यह टॉपिक है स्टूडेंट, क्योंकि अभी आप यदि स्वप्रेरण समझ जाएंगे तब आप आगे एक लंबी परिनालिका के लिए स्वप्रेरकत्व का व्यंजक या अन्योन्य प्रेरकत्व का व्यंजक निकाल पाएंगे। तो इसे आप लोग अच्छे से समझिए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले थोड़ा सा स्वप्रेरण समझेंगे, इसके बाद स्वप्रेरण के आधार पर स्वप्रेरकत्व समझेंगे। तो देखिए यहां पर लिखा हुआ, जब किसी कुंडली में बहने वाली विद्युत धारा के मान में परिवर्तन किया जाता है तो उस कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है। फलस्वरूप उस कुंडली में प्रेरित धारा उत्पन्न हो जाती है। इस परिघटना को स्वप्रेरण कहते हैं। अब इसको अपन डायग्राम के माध्यम से समझेंगे। मैंने डायग्राम बना रखा है जिसको आपको विधिवत समझना है। ये आपके पास डायग्राम है, ये आपके पास एक कुंडली है और ये आपके पास एक परिपथ है जिसकी सहारे से हम कुंडली पे धारा प्रवाहित करते हैं। समझिएगा, तो आपके पास एक कुंडली है कि जब किसी कुंडली में ये बहने वाली धारा के मान में परिवर्तन किया जाए, जैसे यहां पर एक सेल दिख रहा है, मान लीजिए कोई विद्युत परिपथ में कोई भी स्रोत लगा हुआ है, तो इससे हम क्या करते हैं स्टूडेंट, धारा प्रवाहित करते हैं। ये कुंडली है, तो जब किसी परिपथ में या कुंडली में बहने वाली विद्युत धारा के मान में परिवर्तन किया जाता है या परिवर्तित करते हैं तो कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में मान में परिवर्तन होता है। चुंबकीय फ्लक्स क्या है? कुल बल रेखाओं की संख्या, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या या चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या। तो ऑलरेडी स्टूडेंट जब धारा के मान में परिवर्तन करेंगे तो बद्ध चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं परिवर्तित होगा, जिससे चुंबकीय फ्लक्स के मान में भी परिवर्तन होगा। ये तो 100% श्योर है कि धारा का मान बदलने से चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता ही होता है। तो आपके पास एक कुंडली है स्टूडेंट, तो जब किसी कुंडली में बहने वाली विद्युत धारा के मान में परिवर्तन किया जाता है तो कुंडली में बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में भी क्या होता है, परिवर्तन होता है। फलस्वरूप इसमें प्रेरित धारा, प्रेरित धारा का मतलब क्या होता है, जैसे आपने किसी भी परिपथ में विद्युत धारा को परिवर्तित किया तो चुंबकीय फ्लक्स रेखाएं में परिवर्तन होता है, तो पास वाले दूसरे कुंडली में एक धारा उत्पन्न हो जाता है जिसे प्रेरित धारा कहते हैं। मतलब दूसरे के प्रभाव से दूसरे पे धारा उत्पन्न होना वो प्रेरित धारा कहलाता है। तो इसके चुंबकीय फ्लक्स के मान में परिवर्तन से इस कुंडली पर ही एक प्रेरित धारा उत्पन्न हो जाती है स्टूडेंट, जिससे ये जो घटना होती है इस घटना को हम क्या कहते हैं, स्वप्रेरण कहते हैं। तो एक बार पुनः परिभाषा के स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप कि जब किसी कुंडली में बहने वाली विद्युत धारा के मान में परिवर्तन किया जाता है तो उस कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है, फलस्वरूप उस कुंडली में प्रेरित धारा उत्पन्न हो जाती है। इस परिघटना को स्वप्रेरण कहते हैं। क्लियर। अब इसके आगे अपन थोड़ा सा गणितीय व्याख्या करेंगे तब तो स्वप्रेरकत्व या स्वप्रेरण गुणांक आएगा, स्वप्रेरकत्व या स्वप्रेरण गुणांक आएगा। तो थोड़ा सा यहां मैं आपको कहूंगा कि स्वप्रेरण की परिभाषा से, है ना, स्वप्रेरण की परिभाषा से स्वप्रेरण की परिभाषा से। स्वप्रेरण में क्या कहा गया है कि यदि बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन किया जाए तो ऑलरेडी उसमें धारा के मान में क्या होता है, परिवर्तन होता है। समझ रहे हैं स्टूडेंट क्या कह रहा है स्वप्रेरण कि जब किसी परिपथ में बद्ध चुंबकीय फ्लक्स के मान में परिवर्तन होता है स्टूडेंट ध्यान रखिएगा, तो ये कब होता है, जब उसके धारा के मान में परिवर्तन होता है। अर्थात जो बद्ध चुंबकीय फ्लक्स होगा वो धारा आई पर डिपेंड होगा। समझ रहे स्टूडेंट, इतना समझ गए कि जो बद्ध चुंबकीय फ्लक्स का मान है किस पर डिपेंड करता है, तो धारा पर डिपेंड करता है। तो इतना आप लिख लीजिए कि किसी कुंडली में बद्ध चुंबकीय फ्लक्स परिपथ में प्रवाहित धारा आई के अनुक्रमानुपाती होती है स्टूडेंट। अर्थात यहां पर आपको लिखना है कि अर्थात अर्थात ये फाइव ई क्या है, चुंबकीय फ्लक्स है, ये किसके समानुपाती होता है, आई के समानुपाती होता है। आई क्या है, जहां आई धारा है, फाइव ई क्या है, चुंबकीय फ्लक्स है। यदि स्टूडेंट इसको हम समानुपाती हटाएं तो फाइव ई बराबर आप कह सकते हो कि एल आई हो गया, फाइव बराबर एल आई। जहां एल क्या है, जहां एल यहां पे समानुपाती नियतांक है या अनुपातिक नियतांक है, जिसे कुंडली का स्वप्रेरकत्व कहते हैं। तो यहां पर लिख सकते हैं जहां एल एक क्या है, आनुपातिक नियतांक है, जहां एल एक आनुपातिक नियतांक है, जिसे क्या कहते हैं स्टूडेंट, जिसे परिपथ का, जिसे परिपथ का स्वप्रेरकत्व कहते हैं या कुंडली का स्वप्रेरकत्व कहते हैं। ये चीज आपने क्लियर कर दिया, ये हो गया स्टूडेंट। अब यदि मैं कहूं कि इससे एल का मान बताओ, तो एल का मान कितना हो जाएगा, एल बराबर पक्षांतर कर दो, आई गुणा में इधर आके भाग में हो जाएगा, फाइव ई बटे आई हो गया। तो ये एल का मान आ गया, एल का मतलब हो गया स्वप्रेरकत्व, समझ रहे हैं, जहां एल एक आनुपातिक नियतांक है जिसे परिपथ का स्वप्रेरकत्व कहते हैं। अब स्टूडेंट यहां पे ध्यान रखना, यदि फेरों की संख्या एन हो, कुंडली में फेरों की संख्या कितनी हो, एन हो, तो यहां पर मैं लिख देता हूं यदि किसमें, कुंडली में, कुंडली में फेरों की संख्या एन हो, फेरों की संख्या कैपिटल एन हो, तो, तो बताइए एल बराबर कितना हो जाएगा, एक के लिए इतना तो एन के लिए एन फाइव we बटे आई। ये आपका एक फार्मूला मिल गया स्टूडेंट, किसका, स्वप्रेरकत्व का। स्वप्रेरकत्व का एक फार्मूला मिल गया। अब यहां पर मैं आपको स्वप्रेरकत्व का परिभाषा भी निकाल कर बताऊंगा। अब यदि मैं कह दूं कि यदि आई का मान एकांक हो, यदि आई का मान एक हो, ठीक है, और यदि फेरों की संख्या भी कितनी हो, एक हो, समझ रहे हैं, यदि फेरों की संख्या भी एक हो, चीजें समझने की कोशिश करना कि यदि आई का मान एक हो और एन मतलब फेरों की संख्या एक, एक हो, तब स्वप्रेरकत्व का मान आपका चुंबकीय फ्लक्स के मान के बराबर होगा। अर्थात किसी कुंडली में स्वप्रेरकत्व आंकिक रूप से कुंडली में फ्लक्स बंधता की संख्या के बराबर होता है, जबकि कुंडली में एकांक धारा प्रवाहित हो रही हो। समझ रहे हैं ना, अर्थात कुंडली में यदि एकांक धारा प्रवाहित हो रही हो स्टूडेंट, तब वो जो स्वप्रेरकत्व का मान है उसके बद्ध चुंबकीय फ्लक्स के मान के बराबर होगा। तो आप लोग इतना लिख भी लीजिए कि अर्थात किसी कुंडली का स्वप्रेरकत्व चुंबकीय फ्लक्स के उस आंकिक मान के बराबर होता है जिसमें कि एकांक धारा प्रवाहित हो रही हो। अर्थात कुंडली पे यहां पर लिख सकते हो, कुंडली में, किसमें स्टूडेंट, कुंडली में, कुंडली में, कुंडली में एकांक धारा प्रवाहित हो रही हो। तो इतना क्लियर हो गया कि जो स्वप्रेरकत्व का मान है एक प्रकार से चुंबकीय फ्लक्स के मान पर ही डिपेंड होता है। वो किसके बराबर होता है स्टूडेंट, तो वो होता है चुंबकीय फ्लक्स के एकांक मान, सॉरी, चुंबकीय फ्लक्स के उस मान के बराबर होता है जब कुंडली में एकांक धारा प्रवाहित किया जाए। तो ये हो गया स्वप्रेरकत्व की भी परिभाषा। स्वप्रेरण का परिभाषा आपने पहले लिखा, अब ये हो गया स्वप्रेरकत्व की परिभाषा। इतना हो गया क्लियर। आशा और उम्मीद है स्टूडेंट कि इतना तो आपको समझ में आ गया होगा। अब थोड़ा सा मात्रक की बात किया जाए कि मात्रक, स्वप्रेरकत्व का मात्रक, मात्रक आप लोग लिखते चलें, ठीक है ना। तो कि यार ऑब्जेक्टिव में देखिए चार नंबर में क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, लेकिन ऑब्जेक्टिव में तो पूछा जाएगा। तो स्वप्रेरकत्व का एसआई मात्रक मैं लिखते चलता हूं, स्वप्रेरकत्व का एसआई मात्रक, स्वप्रेरकत्व का एसआई मात्रक क्या होता है स्टूडेंट, तो मैं लिखता हूं यहां पे हेनरी, क्या हेनरी, आप लोग भी लिख लें हेनरी, ठीक है, हेनरी होता है। इसे एच से प्रदर्शित करते हैं, किससे, एच से प्रदर्शित करते हैं, हेनरी। स्वप्रेरकत्व का एसआई मात्रक हो गया हेनरी, ठीक है। अब यदि मैं कह दूं कि एक मिली हेनरी, एक मिली हेनरी बराबर कितना होता है, कुछ बेसिक चीजें हैं, तो होता है दस घाते माइनस तीन हेनरी। मिली में तीन माइनस होते हैं, ठीक है ना। यदि माइक्रो होता तो टेन पावर माइनस सिक्स हो जाता। यदि मैं कह देता एक माइक्रो हेनरी, तो आप कह देते माइक्रो में माइनस सिक्स होता है, ठीक है, ये होता है। ये कुछ आपके लिए स्टूडेंट क्या है कि बेसिक चीजें हैं। अब यदि मैं प्रकृति कह दूं, प्रकृति कैसी होती है, प्रकृति क्या है इसकी, सदिश है कि अदिश, तो आप लोग यहां पर लिख लें कि स्वप्रेरकत्व, स्वप्रेरकत्व एक अदिश राशि है, एक अदिश राशि है। स्वप्रेरकत्व एक कैसी राशि स्टूडेंट, तो अदिश राशि है, ठीक। अब विमीय सूत्र यहां पर डायरेक्ट मैं लिखता हूं, आप लोग भी लिख लेना विमीय सूत्र, विमीय सूत्र लिख लो। ऑब्जेक्टिव टाइप में पूछा जाता है तो होता है student M L square T power minus two एक पावर माइनस टू, ठीक, ये हो गया, ये हो गया कंप्लीट, तो विमीय सूत्र हो गया। अब इससे जो संबंधित दो चीजें थी वो हो गई कंप्लीट। स्वप्रेरण किसे कहते हैं, स्वप्रेरकत्व किसे कहते हैं, स्वप्रेरकत्व का ऐसा मात्रक, स्वप्रेरकत्व की प्रकृति, विमीय सूत्र, ये चीजें जो चार पांच चीजें थी वो आज को मैं इसको कवर कर दिया। तो आशा और उम्मीद है स्टूडेंट इसे आप लोग अच्छे से तैयार कर लेंगे। अगला जो क्वेश्चन रहेगा एक लंबी परिनालिका के लिए स्वप्रेरकत्व का व्यंजक। और हाँ स्टूडेंट, यदि आप इसका विधिवत नोट्स चाहते हैं तो कांटेक्ट कर सकते हैं छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर, मतलब मेरा पर्सनल नंबर है, एक कॉन्टैक्ट नंबर है, इस पर आप कांटेक्ट करके इसका पीडीएफ नोट्स परचेस कर सकते हैं मात्र सौ रुपए में। तो चलते हैं स्टूडेंट, अच्छा लगे तो लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।